साई की बात। बच्चे, चिंता की कोई बात नहीं मेरे बच्चे, डरो मत। सब हो जाएगा मेरे बच्चे, मैं सब संभाल लूँगा। तुम चिंता से डरो मत। मैं खड़ा हूँ ना तुम्हारे साथ, तुम्हारा बाबा खड़ा है ना, फिर क्यों चिंता कर रहे हो? मैं हूँ तुम्हारे साथ, चिंता मत करो, सब हो जाएगा। और इस बार वो भी काम सफल होगा, जिस काम में तुम बार बार विफल होते थे, वो काम इस बार हो जाएगा। चिंता बिल्कुल भी मत करना। और सुनो मेरे बच्चे, अपने आप को ना इतना खास समझा करो कि इस दुनिया में जो तुम्हें बनाया है ना ईश्वर ने, वो यूँ ही नहीं बनाया मेरे बच्चे, बेफिजूल नहीं बनाया। तुम्हें अगर ऊपर वाले ने बनाया है मेरे बच्चे, तो कुछ सोच समझ कर बनाया है मेरे बच्चे, क्योंकि ऊपर वाला कभी गलती नहीं करता मेरे बच्चे, उनके हाथों से कभी कोई गलती नहीं होती। और वो जिस भी जीव को इस धरती पर भेजते हैं ना, सबके पीछे कुछ ना कुछ कारण होता है, कुछ ना कुछ वजह होती है मेरे बच्चे। तो अपनी ज़िंदगी को ऐसे जियो कि तुम ईश्वर के खास बच्चे हो, बहुत खास हो तुम। अपने आप को इस तरह मान के अपना जीवन जियो और हमेशा सकारात्मक रहो। जो तुम्हारा नहीं भी है ना, वो भी तुम्हारे पास आ जाएगा, तुम देखना। और अपने आप को किसी से भी कम समझने की गलती मत करना, क्योंकि तुम किसी से भी कम नहीं हो मेरे बच्चे, किसी से नहीं। और सुनो, अगर सच में आगे बढ़ना चाहते हो ना, तो सिर्फ और सिर्फ अपने आप पर ध्यान दो, अपने काम पर ध्यान दो और अपनी ज़िंदगी की तरफ ध्यान दो। कौन क्या कर रहा है, क्यों कर रहा है, कहाँ जा रहा है, कहाँ आ रहा है और वो तुमसे क्या कह रहा है, वो कुछ भी मत सुनो मेरे बच्चे, क्योंकि वो लोग कहते रह जाएंगे और तुम सुनते रह जाओगे। तुम्हारा काम है अपनी जो लक्ष्य है उसकी ओर, और तुम्हारा लक्ष्य जहाँ है बस वहीं पर ध्यान दो, उन्हीं कामों पर ध्यान दो जो उन कामों के बीच में चीज़ें आए, बस वही करो। फालतू लोगों पर ध्यान देने की कोई ज़रूरत नहीं। कोई क्या कहता है क्या नहीं कहता मेरे बच्चे, तुम जानते हो आज जितने सफल व्यक्ति हैं ना, सबके जीवन में संघर्ष आए, लेकिन सबने हमेशा अपने लक्ष्य की तरफ ध्यान दिया। वो कभी भी ना इधर उधर भटके नहीं आज तक। तुम्हें भी यही करना है मेरे बच्चे। और सुनो, तुम आ रहे हो ना मेरे पास, आ जाओ मेरे बच्चे। चिंता मत करो कि कैसे इंतज़ाम होगा कैसे नहीं होगा, सारा इंतज़ाम हो जाएगा, वो मैं करूँगा मेरे बच्चे। तुम बिल्कुल चिंता मत करना, बिल्कुल भी चिंता मत करना। तुम्हारा बाबा सारा इंतज़ाम पहले से ही कर रखा है मेरे बच्चे तुम्हारे लिए। ना तुम्हारे रहने में कोई दिक्कत आएगी और ना किसी चीज़ में कोई दिक्कत आएगी। तुम आ जाओ मेरे बच्चे, बस आ जाओ, चिंता मत करो, मैं तुम्हारे साथ रहूँगा। और सुनो, अगर सच में कुछ करना चाहते हो ना इस दुनिया में, तो हमेशा अपने माता पिता की सुनना, उनकी तारीफ़ के काबिल बनना और बाकी लोगों पर ना ध्यान मत देना। बाकी के लोग क्या कहते हैं ना, उन्हें छोड़ देना।
तुम्हें किसी की तारीफ़ की ज़रूरत नहीं मेरे बच्चे, किसी की तारीफ़ की ज़रूरत नहीं। बस इतना करना कि अपने माता पिता को तुम पर नाज हो मेरे बच्चे, बस इतना काम करना कि तुम्हारे माता पिता का तुम्हारा नाम आते ही ना गर्व से सर ऊँचा हो जाए मेरे बच्चे, बस इतना काम करना। और किसी की तारीफें बटोरने की तुम्हें ज़रूरत नहीं। अगर तुमने अपने माता पिता को खुश कर लिया ना, अगर तुमने अपने माता पिता का सम्मान बढ़ा लिया, क्योंकि माता पिता का सम्मान उनके बच्चों से होता है। अगर उनके बच्चे गलत रास्ते पर चले जाए ना तो वो ज़िंदगी भर के लिए शर्मिंदा हो जाते हैं, लोगों से नज़रें नहीं मिला पाते। और वहीं अगर उनके बच्चे तारीफ़ के काबिल बन जाते हैं तो हमेशा उनकी आँखों में वो चमक होती है, वो खुशी होती है, वो इज़्ज़त होती है और लोगों की नज़रों में भी उनके लिए इज़्ज़त होती है और वही इज़्ज़त उन्हें बहुत खुशी देती है, बहुत प्यार देती है मेरे बच्चे और वही तुम्हें करना है, करोगे ना? और सुनो, घर में अगर पत्नी है मेरे बच्चे, उसकी इज़्ज़त पति के हाथ में होती है मेरे बच्चे, सिर्फ और सिर्फ पति के हाथ में, क्योंकि वो सब कुछ छोड़ छाड़ कर तुम्हारे पीछे आई है मेरे बच्चे। अगर पति ही उसका साथ नहीं देगा तो उसका मान सम्मान कैसे बढ़ेगा मेरे बच्चे? अगर ससुराल में मान सम्मान है तो वो पति से है मेरे बच्चे, ना कि पत्नी से। अगर पत्नी चाहती तो सब कुछ कर सकती थी, लेकिन वो फिर भी नहीं करना चाहती। वो कभी भी अपने पति को नीचा गिराकर कभी ऊपर नहीं उठना चाहती। लेकिन तुम्हारा फ़र्ज़ है मेरे बच्चे, तुम्हारी पत्नी का मान सम्मान ये तुम्हारा कर्तव्य है तुम्हारे घर में मेरे बच्चे। तुम्हें देखना है, तुम्हें समझाना है सबको। और जो लोग तुम्हारी पत्नी के ऊपर गलत आरोप लगाते हैं, गलत इल्ज़ाम लगाते हैं, और ये बात तुम भी जानते हो और ये और लोग भी जानते हैं, लेकिन तुम चुप रहते हो, सिर्फ इस वजह से उस पर उंगलियाँ उठाई जाती हैं। तुम्हें बोलना होगा। मैं तुमसे लड़ाई झगड़े करने के लिए नहीं कहता, लेकिन सच रखने की हिम्मत रखो, सच बोलने की हिम्मत रखो मेरे बच्चे, क्योंकि मैं कभी नहीं चाहता कि मेरा कोई भी बच्चा गलत के रास्ते पर चले। अगर वो गलत के लिए बोलता नहीं है ना, वो चुप भी रहता है, तब भी वो गलत ही है, क्योंकि वो चुप रहकर गलत का साथ ही दे रहा है। और तुम गलत का साथ मत दो मेरे बच्चे, बिल्कुल भी मत दो। और सुनो मेरे बच्चे, कोई भी काम छोटा या बड़ा नहीं होता, काम काम होता है। अगर काम को मेहनत से किया जाएगा, इज्जत से किया जाएगा, तो वो काम काम है मेरे बच्चे। और क्या पता वो तुम्हारा छोटा काम एक बहुत बड़ा रूप ले ले मेरे बच्चे, मेरे आशीर्वाद से। तो घबराओ मत, काम को शुरू कर दो। और सुनो, तुम्हारे पास कोई आएगा मेरे बच्चे, आएगा, उसके पास में पैसे नहीं होंगे, लेकिन उसकी मदद ज़रूर करना। वो बहुत हारा हुआ मारा हुआ आएगा तुम्हारे पास, सिर्फ तुमसे उम्मीदें लेकर। उसके पास पैसे नहीं होंगे, लेकिन उसकी मदद तुम कर देना, इतना कर देना मेरे बच्चे, ज़रूर कर देना। और सुनो, अगर तुम्हें किसी का गिरा हुआ बटुआ या पर्स मिले मेरे बच्चे तो उसे उसके पते तक पहुँचा देना जहाँ तुम्हें मिला है। उसे अपने पास मत रखना मेरे बच्चे, ये गलती भूल से भी मत करना, क्योंकि तुम तो लेकर खुश हो जाओगे, लेकिन जिसका है ना, तुम नहीं जानते हो, उसकी उसमें मेहनत की कमाई है, उसमें उसकी मेहनत के कागजात हैं जो उसने बहुत मेहनतों से अपने कमाए थे, अपनी ज़िंदगी लगाई थी मेरे बच्चे तो वो उसमें है मेरे बच्चे। ध्यान रखना, वो जो अमानत तुम्हारे पास आ गई है उसकी, उसे उस तक पहुँचा देना। और तुम्हारा उस इंसान से मिलाने का माध्यम भी है मेरा। कुछ इसके पीछे वजह भी है कि तुम उस इंसान से मिलो, उससे तुम्हारा कुछ रिश्ता है पिछले जन्म का मेरे बच्चे, क्योंकि इस दुनिया में तुम जिससे भी बात करते हो, जो भी तुम्हें टकराता है या जो भी तुम्हारे सामने आता है, तुम किसी से भी बातें करते हो, जुड़ते हो, तुम्हारा लगाव होता है ना तो वो यूँ ही नहीं होता मेरे बच्चे, क्योंकि जब तक तुम्हारा संबंध ना हो किसी से, तब तक कोई तुमसे मिल नहीं सकता, बात तक नहीं कर सकता, तुम्हारी तरफ़ देख नहीं सकता। अगर तुम्हारी तरफ़ कोई देखता भी है ना तो ये समझ जाओ कि उसको मेरा इशारा है। बस ये बात ध्यान रखना कि तुम्हारा कहीं ना कहीं से कुछ ना कुछ है। और सुनो, अपने आप से घबराते क्यों हो? खुद से क्यों घबराते हो मेरे बच्चे? अकेले रहने से ना कभी घबराया मत करो, बल्कि तुम अकेले में रहोगे ना तो मैं तुमसे बात करूँगा। और हमेशा जब भी अकेले में होते हो ना तो खुद से ऐसी बातें किया करो जो तुम्हें पसंद आए मेरे बच्चे। खुद से वैसी बातें करो जो तुम्हें पसंद आए। बात सुनना ध्यान से। खुद से तुम वैसी बातें करोगे जो तुम्हें पसंद आए तो वही सच होकर तुम्हारे सामने आ जाएगा। समझ गए ना मेरी बात को? क्योंकि इस बात को मैंने दो या तीन बार दोहराया मेरे बच्चे, इसलिए कि तुम इस बात पर गौर करो और ध्यान रखो कि तुम्हें अपने आप से वही बातें कहनी है, वही बातें सुननी है जो तुम्हें पसंद आती हो, और उसे सच करने में मैं तुम्हारी मदद करूँगा, वो तुम्हारा साकार करूँगा मेरे बच्चे, वो हो जाएगा। जो तुम सोचोगे वही होगा। ये आशीर्वाद देता हूँ मैं तुम्हें। तो इसलिए नकारात्मक मत सोचना। अगर नकारात्मक सोचोगे तो वही हो जाएगा। फिर मत कहना कि बाबा ये क्या हो गया। तो तुम्हें सकारात्मक ही सोचना है। समझ गए ना आज से? और सुनो, एकादशी का व्रत तुम पहले रखते थे, लेकिन तुमने रखना छोड़ दिया। लेकिन दोबारा से एकादशी का व्रत रखना शुरू करो मेरे बच्चे। तुमने छोड़ क्यों दिया मेरे बच्चे? रखना शुरू करो। और सुनो, जो तुमसे गलती हो गई वो हो गई मेरे बच्चे। अब शर्मिंदा मत हो मेरे बच्चे, मैंने तुम्हें माफ़ कर दिया। आगे बढ़ जाओ, कोई बात नहीं। सबसे हो जाता है मेरे बच्चे, कोई बात नहीं। खुश रहो। आज का मध्यान्ह साई संदेश समाप्त हुआ।